Hello, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम shilpi है, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। और अभी जो है मॉर्निंग का समय हो रहा है और मैं आई हूँ छत पे। ये जो है मेरे कुछ प्लांट्स हैं, ये गेंदा का पौधा है, इसमें जो है फ्लावर आना स्टार्ट हो चुका है। और ये दोनों हैं, ये भी गेंदे के ही पौधे हैं, लेकिन इनका उतना अच्छे से ग्रो नहीं हो पाया है। और ये जो है चाइना रोज़ है, जिसे अड़हुल का फूल कहते हैं। और ये जो है तुलसी इन सब में लगा हुआ है, दो तीन जो है ये तुलसी के पौधे हैं। और ये केले के पौधे हैं जिससे जिनकी पूजा हम करते हैं। और ये जो है एलोवेरा का पौधा है, ये देखिए जो मेरा एलोवेरा का पौधा है वो काफ़ी बड़ा हो गया है। और ये जो पौधा है, जिन लोगों ने मेरा पिछला ब्लॉग देखा होगा, मेरे भाई की शादी में कुछ पौधे आए थे, वो उस समय बहुत ही ज़्यादा छोटे थे, जो कि ये इतने बड़े हो चुके हैं और दो से तीन हो चुके हैं। यहाँ पे जो है मैंने कपड़े भी धोकर फैला दिए हैं, क्योंकि आज जो है थोड़ी धूप निकली हुई है और इसलिए मैं आई हूँ यहाँ छत पे। और थोड़ी देर हम सब छत पे रहेंगे, उसके बाद मैं नीचे चलूँगी और लंच बनाऊँगी। और थोड़ी देर में यहाँ बच्चे भी आते होंगे, बच्चों को थोड़ा सा यहाँ पे खेलने के लिए छोड़ देंगे हम, और थोड़ी देर हम भी यहाँ पे रहेंगे और कुछ बातचीत वगैरह करेंगे, फिर थोड़ा सा धूप सेकेंगे, उसके बाद मैं नीचे चलूँगी। और यहाँ पे जो है काफ़ी ठंडी है, लगभग एक सप्ताह से यहाँ धूप नहीं निकली है। आज बहुत दिन के बाद यहाँ जो है धूप निकली हुई है। और उसी में कभी-कभी बादल भी लग रहे हैं, कभी-कभी धूप भी आ रही है। तो लगभग सभी के छत पे आपको कपड़े ही नज़र आएंगे। सर्दियों में थोड़ी सी धूप की दिक्कत यहाँ हो जाती है, क्योंकि इस समय धूप दिखना बंद हो जाता है और लगभग पंद्रह जनवरी के बाद से ही धूप दिखाई देने लगेगा। और जो मैं है मैं नीचे आ गई हूँ और मैं जो यहाँ पे पत्ते गोभी मटर आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ। मैंने लंच में सोचा इसे ही बना लिया जाए, जिसके लिए मैंने मटर और आलू को थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। बाद में इसमें पत्ते गोभी को भी ऐड कर लिया है। इसे थोड़ा सा मैंने गर्म पानी में भाप दिया था और पानी निचोड़ कर इन सबको अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है मैंने, ये देखिए। और एक बाउल में इसे निकाल लिया है। और अगेन ऑयल डाल के मैंने थोड़ा सा प्याज उसमें कटे हुए, बारीक कटे हुए इसमें ऐड कर दिए हैं।
और जीरा का थोड़ा सा तड़का दिया था मैंने इसमें। और यहाँ पे जो है लहसुन का पेस्ट और सभी मसालों को सिंपल जो मसाले जाते हैं वही सब मसाले इसमें जाएँगे। और मसालों को इस तरह के मसाले दानी में रखती हूँ, जो रोज़ाना के रेगुलर जो मसाले होते हैं इसमें ऐड वो सब। तो ये जो है जीरा पाउडर और धनिया पाउडर मैंने एक में मिक्स करके इसे रखा है ताकि मुझे एक जगह पे ही मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर ये सब इकट्ठे ही मुझे मिल जाए। तो मैंने बस यही सब मसाले इसमें ऐड किए हैं। और ये देखिए,
इसे मैंने शायद फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था।
तो आप चाहें तो इस तरह के मसालेदानी का यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने हरी मिर्च को ऐड कर दिया है और थोड़ा सा टमाटर को ऐड कर दिया है। बहुत सिंपल सी सब्ज़ी है। और यहाँ जो है ये देखिए, ये बथुआ का साग है। ये इस समय ठंडी के समय में मिलता है और इसका आज मैं जो है साग बनाने जा रही हूँ। इसमें मैं पालक और सरसों का भी साग को ऐड करूँगी। इन इनके जो डंठल होते हैं, जो थोड़ा सा हार्ड होते हैं, उन्हें अलग कर देना है। और यहाँ देखिए मैंने सबको कट कर लिया है सारे साग को और सबको अच्छी तरह से वॉश कर लिया है दो से तीन बार, क्योंकि इसमें मिट्टी लगी होती है ज़्यादा तो आपको इसको अच्छी तरह से वॉश कर लेना होता है, वरना जो है इसका टेस्ट बिगड़ सकता है। और थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है और कुछ भी नहीं ऐड किया है उसमें, बस सिंपल साग को इसमें ऐड कर दिया है। और ये जो है देखने में इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लग रही है, लेकिन धीरे धीरे ये बहुत ही कम हो जाएगा, इसलिए आप बस इसे थोड़ा सा डाल दीजिए और थोड़ा सा नमक इसमें ऐड कर दीजिए, जिसकी वजह से ये थोड़ा गलना शुरू हो जाएगा और बहुत ही कम क्वांटिटी इसकी हो जाती है। नमक आपको बहुत ही ध्यान से डालना होगा क्योंकि देखने में ये बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन बनने के बाद जो है वो बहुत ही कम हो जाता है। ये देखिए ये कम होने लगा है और इसमें ऐड करने के लिए मैंने लहसुन यहाँ पे डाला है। एक पैन में मैंने लहसुन को मैं पका लूँगी और इनके छिलकों को उतार कर इसमें ऐड करना है। और इसमें जो है मैंने हरे मिर्च को ऐड कर दिया है, चार से पाँच। आप अपने जितना आपको तीखा पसंद हो उसके अकॉर्डिंग ही ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं है, इसलिए मैंने पाँच से छः मिर्च को ऐड किया है। और इन सबको थोड़ा सा मैं पका लूँगी, भून लूँगी और इन सब का छिलका उतार देना है, उसके बाद इसमें ऐड कर देना है। तो ये देखिए जो हमारी साग है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में बची हुई है अब, अभी ये और गलेगी। तो मैंने लहसुन के छिलके को उतार लिया है और मिर्च को भी पका लिया है।
और इसको छोटे छोटे टुकड़े कर मैंने साग में ऐड कर दिया है। और इस साग को तब तक आपको पकाना है जब तक इसके जो ये आपको पानी जो दिख रहा है इसका वो पूरी तरह से सूख ना जाए, ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए, तब तक आपको इसको बस ऐसे ही पकाते रहना है। और इस समय लीड को है हटा दीजिए, लीड नहीं लगाइए वरना पानी आपकी जो है वो नहीं जल्दी सूखेगी। तो लीजिए अब हमारा जो है मिक्स साग बन के तैयार हो चुका है गर्मा गर्म। ये देखिए, ये देखने में कितना खूबसूरत दिख रहा है और टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा ही और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। हम सबको पसंद है इस तरह की साग। आप सब इस तरह की साग पसंद करते हैं कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ जो है आयुष अपनी पढ़ाई कर रहा है। ठंडी की वजह से बेड पर ही आयुष जो है पढ़ाई कर रहा है कंबल के अंदर जाकर। और इससे तो कुछ ज़्यादा ही ठंडी, इसे बहुत ही ज़्यादा ठंडी लगती है। इसने ग्लव्स, टोपी वगैरह सब लगाया हुआ है। जैसे ही मैंने कैमरा इसके सामने मैं लाई हूँ वैसे ही इसने ग्लव्स जो है निकाल दिया है। और अब समय जो हो गया है, शाम का समय हो चुका है और अब समय है चाय का। और मेरी थोड़ी सी यहाँ तबीयत ख़राब है कुछ दिनों से, आप सबको आवाज़ से पता चल ही गया होगा। इसकी वजह से मैंने कैप और शॉल वगैरह सब ले लिया है, तो इसे इग्नोर कीजिएगा। और अब मैं किचन में चाय बना रही हूँ। ठंडियों के समय में चाय जो है बहुत ही फेवरेट हो जाती है मेरी, और मुझे चाय बहुत ज़्यादा पसंद आता है सर्दियों के दिन में। ख़ासकर जो है वो अदरक वाली चाय मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इसे मैं गर्मियों के दिन में भी पीती हूँ। बहुतों को इलायची वाली पसंद होती है। आप सबको कैसी चाय पसंद है आप सब मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो आप सब भी आ जाइए, अदरक वाली चाय पी लीजिए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। और उसके बाद मैं थोड़ी देर आयुष के साथ बैठूँगी और आयुष को पढ़ाऊँगी। और आप सबको मेरा वीडियो आज का कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।